हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम फिर हाजिर हैं कुछ न्यूमेरिकल्स लेके। कुछ बच्चों की डिमांड थी कि एस सी वर्मा साहब की किताब से कुछ न्यूमेरिकल capacitors पे सॉल्व करिए, तो उन्हीं की बुक से concept of physics by S C Verma, इनकी बुक से कुछ क्वेश्चन हमने लिए हैं आप लोग को एक्सप्लेन करने के लिए। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, determine the charge on each capacitor. Circuit आपके सामने है और कह रहा है कि सा-, हर कैपेसिटर के ऊपर कितना चार्ज है ये आपको निकालना है। तो फिर हम सबसे पहले एक काम ये करते हैं कि टोटल capacitance निकाल लेते हैं, ठीक है ना। तो देखिए फोर ओम, फोर माइक्रोफैरेड और फोर माइक्रोफैरेड, ये वाला और ये वाला जो है ये पैरेलल में है, ठीक है, और उसके बाद एट के साथ सीरीज में है। तो टोटल capacitance कितना आएगा बच्चों, आप लोग बता सकते हैं। तो देखिए फोर प्लस फोर ये तो हो गया आपका पैरेलल में, तो ये कितना हो गया एट माइक्रोफैरेड, ठीक है। अब ये एट माइक्रोफैरेड इस एट माइक्रोफैरेड के साथ सीरीज में है, तो सी इक्विवेलेंट निकाल लिया। सी इक्विवेलेंट हमारा कितना आया, product eight into eight upon sum eight plus eight, तो एट एट दस सिक्सटी फोर, और ये आ गया sixteen and sixteen four the sixty four, और ये आ गया आपका equivalent capacitance of the given circuit, ठीक है। पहला काम तो ये हो गया। अब टोटल चार्ज निकाल लेते हैं। मान लीजिए टोटल चार्ज क्या है, Q net, net, net charge. Net charge हमारा कितना आएगा, हम जानते हैं Q is equal to C into V, यानी C किसके बराबर है फोर, और V आपने अप्लाई किया हुआ है ट्वेल्व, तो ये कितना हो गया फोर्टी एट माइक्रो कूलम, ये हो गया साहब। अब हम यहाँ का मान लेते हैं एक वोल्टेज है वी वन, पोटेंशियल है वी वन, यहाँ का पोटेंशियल कितना होगा बच्चों ट्वेल्व, और यहाँ पे पोटेंशियल कितना है जीरो, ठीक है। तो वी वन की वैल्यू हम निकालें तो V one is equal to Q net total charge upon capacitance, तो ये हमारा कितना आया था फोर्टी एट।
अपॉन एट, ये बराबर आ गया सिक्स, ठीक। और वी वन की वैल्यू हमें पता चल गई कि V one is equal to हमारा कितना आया सिक्स। बस अब प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो गई। तो क्यू वन, क्यू वन क्या होगा, सी इंटू वी, सी कितना है एट, हम इस वाले इसको मान लेते हैं सी वन, ठीक, क्लियर। और वी क्या है हमारा, पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, देखिए ये ट्वेल्व जो है वो ये सिक्स है और ये ट्वेल्व है, यानी ये पोटेंशियल, यहाँ का पोटेंशियल हायर है, यहाँ का पोटेंशियल लोअर है, तो ये कितना डिफरेंस आ गया ट्वेल्व माइनस सिक्स, और आपका आंसर आ गया, अ, एट इंटू सिक्स, यानी कितना आया बच्चों फोर्टी एट माइक्रोकूलम। क्यू टू निकाल लीजिए, क्यू टू हम इस, इसको मान लेते हैं क्योंकि दोनों, दोनों के सॉरी ये सी टू मान लेते हैं, ये सी टू मान लेते हैं, दिस इज सी टू, तो ये दोनों पैरेलल में है, तो चार्ज से क्या आएगा four into V one minus zero, यानी फोर, और वी वन आपने कितना निकाला है सिक्स इंटू सिक्स, यानी ट्वेंटी फोर माइक्रो कूलम। क्लियर, बहुत आसान है, आप निकाल सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले टोटल CAPACITANCE निकाल लिया, टोटल चार्ज निकाल लिया, फिर वी वन की वैल्यू निकाल ली, total charge upon capacitor is equal to six volt. और जब हमें सिक्स वोल्ट पता चली है वी वन की वैल्यू, तो फिर हम चार्ज बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए दूसरा question, find the equivalent capacitance between point P and N. देखिए जब भी इस तरह का सर्किट अगर आपको दिखे तो आप ये फौरन समझ जाइए ये WHEATSTONE BRIDGE है, ठीक है ना, ये WHEATSTONE BRIDGE है। ये लोग एग्जामिनर लोग क्या करते हैं, कभी कैपेसिटर लगा देंगे, कभी रेजिस्टर लगा देंगे और कहेंगे equivalent capacitance बताओ। तो चलिए निकालते हैं इसमें कैसे निकलेगा ये। तो देखिए ये एक पॉइंट पी है और एक पॉइंट एन है, इसको आप एक इमेजिनरी बैटरी से कनेक्ट कर दिए, बैटरी तो नहीं है लेकिन आप एक इमेजिनरी बैटरी से इसको कनेक्ट कीजिए।
ऐसे कनेक्ट कर दीजिए। सपोज, सपोज एक बैटरी आपने कनेक्ट की कि ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, और इन दोनों के बीच में आपने एक बैटरी कनेक्ट कर दी। अब ये यहाँ का वोल्टेज है वी और यहाँ का वोल्टेज है ज़ीरो। तो आप देखिए ये वोल्टेज V, तो P पॉइंट पे भी V होगा, जो P पॉइंट है वही पॉइंट ये है, तो यहाँ का वोल्टेज V है। अब देखिए ये इसको आपने शॉर्ट सर्किट कर दिया है यहाँ पे, है ना। तो अगर आप यहाँ से चलेंगे तो रास्ते में आपको कोई रेजिस्टर नहीं मिला, कोई इंडक्टर नहीं मिला, कोई कैपेसिटर नहीं मिला, तो इसे कहते हैं शॉर्ट सर्किट। तो जो यहाँ का पोटेंशियल है वही यहाँ का पोटेंशियल होगा, ठीक है। अब इधर आइए, ये ज़ीरो है तो ये एंड पॉइंट भी ज़ीरो होगा, यानी ये वाला पॉइंट भी ज़ीरो होगा हमारा, क्लियर, ठीक है। अब इस पॉइंट को आपने यहाँ पे शॉर्ट सर्किट कर दिया है। अगर आप यहाँ से चलें इस डायरेक्शन में तो आपको कोई भी रेजिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर नहीं मिल रहा है, सीधा पाथ मिल रहा है। तो जो यहाँ का पोटेंशियल है वही यहाँ का पोटेंशियल होगा, बस बात ख़त्म। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, एक सर्किट बनाइए, एक पॉइंट बनाइए, एक पॉइंट का नाम रखिए P, एक पॉइंट का नाम रखिए N, यहाँ पे पोटेंशियल V, यहाँ पे पोटेंशियल ज़ीरो, ठीक है। अब आप कनेक्ट कर दीजिए। देखिए V और ज़ीरो के बीच में टू माइक्रोफैरेड है, तो V और ज़ीरो के बीच में एक टू माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर आपने लगा दिया साहब, ये लीजिए आ गया टू माइक्रोफैरेड। फिर इधर आइए, इस ज़ीरो और V के बीच में फाइव का है, तो इस ज़ीरो यानी यहाँ से और यहाँ पे एक कैपेसिटर है, उसकी वैल्यू है फाइव माइक्रोफैरेड, ये आ गया फाइव माइक्रोफैरेड, ठीक है भाई। अब इस यहाँ पे देखिए ये V है और ये ज़ीरो है, तो V और ज़ीरो के बीच में थ्री, तो आपने एक V और ज़ीरो के बीच में थ्री माइक्रोफैरेड का एक कैपेसिटर कनेक्ट कर दिया। अब देखिए ये तीनों काहे में हो गए, पैरेलल में, बस आ गया आंसर, आंसर आ गया। तो आंसर क्या होगा, C equivalent is equal to two plus five plus three.
is equal to 10 microfarad. It's very simple question. आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, आप इसको WHEATSTONE BRIDGE बना के भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। यही क्वेश्चन है, लेकिन अब क्या किया है इन्होंने, एक शैतानी करी है और वो शैतानी बच्चों को सताने के लिए की है कि बच्चों को थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट हो। यहाँ पे इन्होंने 1 माइक्रोफैरेड कैपेसिटर लगा दिया है, यहाँ 6 माइक्रोफैरेड कैपेसिटर लगा दिया। अब शॉर्ट नहीं किया है, कोई बात नहीं। आपका पहला स्टेप है कि एक इमेजिनरी बैटरी कनेक्ट कर दीजिए। मान लीजिए कि एक इमेजिनरी बैटरी हमने ये कनेक्ट कर दी, एक्चुअल सर्किट में नहीं है, लेकिन सॉल्व करने के लिए हमने एक इमेजिनरी बैटरी को कनेक्ट कर दिया है जिसका पोटेंशियल V है। ठीक है, तो ए और बी के बीच में एक इमेजिनरी बैटरी आप कनेक्ट कर दीजिए भाई। तो इसका पोटेंशियल है V, इसका पोटेंशियल है 0। ठीक, क्लियर, इज इट क्लियर? अब हम पॉइंट ना लिख दें, मान लीजिए ये यहाँ पे पॉइंट है C, यहाँ पे पॉइंट है D, और ये पॉइंट E या B एक ही बात है, आप E कहिए या B कहिए एक ही बात है। अब देखिए ये WHEATSTONE BRIDGE है। कैसे WHEATSTONE BRIDGE है? आप एक पहले ए पॉइंट ले लीजिए, ये पॉइंट ए हो गया, ठीक। फिर ए और सी के बीच में 2 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है, तो ये हमने एक 2 माइक्रोफैरेड का एक कैपेसिटर लगा दिया, ये पॉइंट आ गया हमारा सी। ठीक, अब देखिए सी और डी के बीच में 5 माइक्रोफैरेड है, ठीक है भाई, लगा दे रहे हैं, ये सी आ गया और 5 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर ये आ गया। इस, इस पॉइंट का नाम हमने दे दिया डी, ये भी सही है। अब क्या किया आपने, डी और ई के बीच में 3 माइक्रोफैरेड है, तो मान लीजिए यहाँ पे एक पॉइंट ई है और डी और ई के बीच में एक कैपेसिटर आपने कनेक्ट कर दिया जिसकी वैल्यू है 3 माइक्रोफैरेड। ये भी समझ में आ गया, ये 5 माइक्रोफैरेड भी समझ में आ गया। अब ई और सी के बीच में, ये ई और सी के बीच में कितना है, 6। अब आपने यहाँ पे 6 माइक्रोफैरेड का एक कैपेसिटर लगा दिया।
सी और ई के बीच में सिक्स माइक्रोफैरेड का। इसी तरह से ये वाला पॉइंट कहाँ कनेक्ट है? डी के साथ, ए और डी के साथ ये वन माइक्रोफैरेड कनेक्ट है। अब आप ए और डी के बीच में एक कैपेसिटर लगा दीजिए और इसकी वैल्यू निकाल लीजिए, बस बात ख़त्म, बन गया WHEATSTONE BRIDGE। अब जब ये WHEATSTONE BRIDGE बन गया, ये आपकी इमेजनरी बैटरी हो गई, आपकी समस्या हल हो गई। अब आप दो मिनट में इसका आंसर हमें बता देंगे, बता देंगे ना। चलिए बैटरी बना लें पहले। बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं, थोड़ा सा कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। तो देखिए यहाँ से चार्ज चलेगा, ये चार्ज चला क्यू, अब ये दो पार्ट में डिवाइड होगा, कुछ इधर जाएगा, मान लीजिए क्यू वन गया, कुछ इधर जाएगा, इधर गया क्यू टू। अब हमें जब WHEATSTONE BRIDGE मिल गया तो हमें सबसे पहले ये चेक करना है कि ये बैलेंस है कि नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम बैलेंस वाली इक्वेशन सॉल्व लिखेंगे पहले। क्या इक्वेशन होगी, यहाँ पे हम लिखते हैं, हम लिख ए सी अपॉन ए डी, कितना रेश ए सी कितना है टू, ए डी कितना है वन, इज इक्वल टू टू आ गया, ठीक। अब देखिए सी बी सी, बी कहाँ है, बी तो ये है। आप कहेंगे सर आपने तो बनाया नहीं। अरे भैया ई और बी एक ही बात है। अब बी और सी की वैल्यू निकालिए, का ratio B C upon B D, क्या वैल्यू आई, बी सी कितना है सिक्स और बी डी कितना है थ्री, थ्री टू द सिक्स टू। तो देखिए यहाँ से हमें पता चल गया ये रेशियो भी टू है, ये रेशियो भी टू है, तो ब्रिज जो है बैलेंस है। तो जब ब्रिज बैलेंस है तो यहाँ का पोटेंशियल सी पॉइंट का और डी पॉइंट का सेम होगा। मान लीजिए यहाँ का पोटेंशियल जो है वो वी वन है, तो भाई सी वन का भी, सी का भी वोल्टेज वी वन होगा। तो दोनों पॉइंट के पोटेंशियल सेम है। तो जब दोनों पॉइंट के पोटेंशियल सेम होते हैं तो फिर चार्ज अकुमुलेट नहीं होता है। तो एक तरह से ये हमारे लिए बिल्कुल यूजलेस हो गया कैपेसिटर। तो अब जो चार्ज क्यू वन यहाँ से आ रहा है वो सी पॉइंट के थ्रू यहाँ पे इधर आ गया क्यू वन, और ये चला गया इधर वाला क्यू टू, यहाँ से क्यू टू आ रहा है क्योंकि ये फाइव माइक्रोफैरेड का हमें यूजलेस है। तो टू और सिक्स देखिए सीरीज में हो गए, यहाँ टू और थ्री सीरीज में हो गए। तो अब आप इक्वेशन वैल्यू निकाल लीजिए। तो मान लीजिए कि ये कौन कौन से हैं। आप मान लीजिए हमें सी वन निकालना है, two and six are in series, are in series, ठीक। मान लिया ये सी वन है, तो प्रोडक्ट अपॉन सम यानी two into six upon two plus six, तो आंसर आ गया, कितना आ गया बच्चों, सिक्स टू द ट्वेल्व और ये हो गया एट, तो ये आंसर कितना हो जाएगा, निकालना चाहें तो टू से ये cancel, two four the eight, two six the, two two the और टू थ्री द। वैसे फोर से भी जा सकता है, और हमने आपको समझाने के लिए थोड़ा सा ये लंबा कर दिया। अब दूसरी, अब दूसरा क्या है कि वन माइक्रोफैरेड और three microfarad are in series, है ना। अगर आप डायग्राम में अभी आपको हमने समझाया है कि ये दोनों सीरीज में है, तो ये मान लीजिए सी टू है, तो अब क्या वैल्यू आई, product upon sum one into three upon one plus three, तो आंसर क्या आया, थ्री अपॉन फोर, ठीक है। तो अब कैपेसिटर की पोजीशन क्या हो गई, एक कैपेसिटर ये आ गया सी वन और इसके पैरेलल में एक कैपेसिटर आ गया सी टू, और ये दो पॉइंट हो गए हमारे, ये आ गया सी टू। तो सी वन की वैल्यू आपको पता है, सी टू की वैल्यू आपको पता है। अब पैरेलल में है तो भाई आपको पता ही है सी इक्वलेंट निकालना बहुत आसान है, C one plus C two. तो ये कितना आया, थ्री बाई टू आया है, ये आया है थ्री बाई फोर। तो एलसीएम क्या आएगा बच्चों, फोर आ गया। तो जब फोर आ गया तो ये हो गया सिक्स प्लस थ्री, तो आंसर आपका सी इक्वलेंट कितना आया, नाइन अपॉन फोर। अगर आप इसे डेसिमल में लिखना चाहते हैं तो डिवाइड कर दीजिए two point two five micro farad, ये आपका सी इक्वलेंट हो गया। ठीक है ना, आसान है। चलिए अब यहाँ पे देखिए ये क्या कह रहा है, सर्किट को समझ में आया आपकी? अरे भाई WHEATSTONE BRIDGE के पैरेलल में एक और लगा दिया है, अगर आप ध्यान दीजिए तो इतना पार्ट जो है ये WHEATSTONE BRIDGE है।
है ना। तो ये साइड, ये और ये रेशियो निकालिए, कितना आएगा? Two upon four, that is one upon two. अब ये फोर और एट को देखिए, फोर अपॉन एट यानी वन अपॉन टू, तो दोनों रेशियो बराबर हैं। इसका मतलब कि ये पॉइंट और ये पॉइंट हमारा सेम पोटेंशियल पे है। अगेन ये यूजलेस हो गया। तो अब टू और फोर सीरीज में, फोर और एट सीरीज में, और ये दोनों हो गए पैरेलल में, ठीक है ना। आया समझ में? तो जितना हमने सर्किल किया है वो बेसिकली क्या है, अगर आप ध्यान दीजिए तो वो WHEATSTONE BRIDGE है, है ना। अब हम बनाएंगे नहीं, अब अपने आप बनाइएगा आप, ठीक है ना। तो हम इसका, अ, इक्वेशन निकालें। तो मान लीजिए कि ये टू माइक्रोफैरेड वाला जो है इसका नाम हम रख देते हैं सी वन, ठीक है, और फोर माइक्रोफैरेड वाले का नाम रख देते हैं सी थ्री, और इसका रख देते हैं सी टू, और इसका रख देते हैं सी फोर। तो देखिए सी वन और C three are in series, are in series. तो मान लीजिए सी इक्वलेंट वन नंबर क्या होगा, product two into four upon sum two plus four यानी एट अपॉन सिक्स, यानी ये कितना आया eight upon six, eight upon six, this is six, eight upon six. अब ये कितना आएगा बच्चों, टू फोर द और टू थ्री द। अब इसी तरह से आप सी इक्वलेंट टू निकाल लीजिए। सी इक्वलेंट टू क्या में क्या होगा, सी इक्वलेंट टू में फोर और एट सीरीज में है, तो four into eight upon four plus eight, तो ये कितना हुआ थर्टी टू अपॉन ट्वेल्व। तो ये आ गया आपका, सिंप्लीफाई कीजिएगा तो एट अपॉन थ्री। तो अब आपका नेटवर्क कुछ ऐसा नहीं हो गया कि एक ये हो गया, एक कैपेसिटर ये हो गया इसकी वैल्यू आपने निकाली फोर अपॉन थ्री, इसकी वैल्यू आपने निकाली एट अपॉन थ्री, और उसी के पैरेलल में ये फोर माइक्रोफैरेड का भी है, तो ये आपने लगा दिया फोर माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर, और ये आ गए आपके पॉइंट। अब क्या प्रॉब्लम है? अब कुछ सर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, अब हम इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। ठीक है, आया आंसर क्या? चलिए four by three eight by three, तो four by three eight by three चलिए निकालें, तो four by three plus eight by three ये बराबर आया ट्वेल्व अपॉन थ्री, ये बराबर कितना हुआ फोर, तो इस पूरे का फोर उसके साथ ये, तो four plus four is equal to eight micro farad. Answer clear. तो इतना पार्ट आपको क्या दे रहा है, क्या दे रहा है? WheatStone BRIDGE. कंफ्यूज मत होइएगा, बस WHEATSTONE BRIDGE के पैरेलल में एक फोर माइक्रोफैरेड का उसने कैपेसिटर लगा दिया है बच्चों को सताने के लिए। अब आइए एक ये लास्ट क्वेश्चन करते हैं आज के इस लेक्चर में। इनफाइनाइट लैडर है और कह रहा है ए और बी का CAPACITANCE बताइए कि इक्वलेंट क्या होगा। तो अगर आप ध्यान दीजिए कि ये हर सेक्शन, इसमें एक ये सेक्शन है, है ना बच्चों, देखिए एक ये सेक्शन है, एक ये सेक्शन है, ये सेक्शन में बटा हुआ है सब, एक ये सेक्शन है और इसी तरह आगे है, और हर सेक्शन रिपीटेड है। हर सेक्शन या ये वन माइक्रोफैरेड, ये टू माइक्रोफैरेड, ये वन माइक्रोफैरेड, ये टू माइक्रोफैरेड, और इस तरह से ये डिस्ट्रीब्यूशन पूरा इन्फिनिटी तक है। तो हम मान लेते हैं कि टोटल CAPACITANCE जो है वो यहाँ पे मान लेते हैं, लिख देते हैं let capacitance of whole network, capacitance of whole network is equal to X. ठीक है, कुछ भी मान लीजिए, एक्स वाई जेड कुछ भी मान सकते हैं आप। अब ये बताइए, अगर आपके पास एक करोड़ रुपया है और उसमें से अगर हम एक पैसा ले लें तो क्या इफेक्ट पड़ेगा? जी सर पड़ेगा बिल्कुल, लेकिन नेग्लिजिबल होगा। अगर आपके पास एक करोड़ रुपया है, उसमें से एक सिंगल पाई हम ले लेते हैं, एक सिंगल पैसा हम ले लेते हैं, तो आपकी एक करोड़ के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। जो भी पड़ेगा वो नेग्लिजिबल होगा। तो वही काम हम यहाँ करेंगे। इस पूरे CAPACITANCE में, एक्स CAPACITANCE में हम वन सेक्शन जो है वो पहले ले लेते हैं। तो सर्किट कैसा बन जाएगा बच्चों? सर्किट कुछ इस तरह से बन जाएगा कि ये तो आ गया आपका दो माइक्रोफैरेड और ये आ गया आपका एक माइक्रोफैरेड। इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो है, जो हमने पूरे नेटवर्क का CAPACITANCE एक्स माना था वो ये आ गया, ये एक्स आ गया, ये वन आ गया और ये टू आ गया। ये पॉइंट हमारे ए और बी हो गए, ये ए है और ये पॉइंट हमारा बी है। तो अब ये CAPACITANCE यहाँ पे है, एक सेक्शन ये है, ये इस तरह से आया ना बच्चों। तो अब आप देखिए कि ये टू और ये एक्स सीरीज में हो गए, ठीक है। तो मान लीजिए ये सी वन है, तो प्रोडक्ट अपॉन सम यानी two x upon two plus x. तो अब ये सर्किट कैसा हो गया, एक ये हो गया वन माइक्रोफैरेड वाला और उसके सीरीज में, सॉरी उसके पैरेलल में एक हो गया सी वन, ये सी वन है और ये वन माइक्रोफैरेड है। तो अब सी इक्वलेंट क्या होगा, C equivalent is equal to one plus C one. One plus C one क्या है, one plus two x upon two plus x. और टोटल CAPACITANCE आपने कितना माना है, एक्स। टोटल CAPACITANCE आपने कितना माना है, x. X is equal to one plus two x upon two plus x. तो अगर आप एलसीएम लीजिए तो क्या आएगा, two plus x plus two x upon two plus x. तो ये कितना हो गया, two plus three x upon two plus x. और ये किसके बराबर है, एक्स के बराबर है, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, two x plus x square is equal to two plus three x. अब सब एक साइड में कर लेते हैं, अब सब एक साइड में कर लेते हैं। तो अब क्या आएगा हमारे पास, हमारे पास आया x square plus two x minus three x minus two is equal to zero. तो ये हो गया आपका x square minus x minus two is equal to zero. ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, बस खाली आपको फैक्टर करने हैं। तो इसको हमने ऐसे लिख दिया x square minus two x plus x minus two is equal to zero. Factors तो आपको आते ही हैं। एक्स को बा-, बाहर ले लिया तो अंदर बचा एक्स माइनस टू, यहाँ पे प्लस वन बाहर ले लिया तो अंदर बचा x minus two, this is equal to zero. तो एक्स प्लस वन एक फैक्टर हो गया, दूसरा फैक्टर हो गया एक्स माइनस टू। तो यहाँ पे क्या आया, एक्स प्लस वन को अगर हम ज़ीरो के इक्वेट करें तो ये हुआ x is equal to minus one और ये हुआ x minus two is equal to zero, तो x is equal to two. तो ये नॉट पॉसिबल, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, तो इसको तो कंसीडर ही नहीं करना है, ठीक है। तो आपका आंसर फाइनली क्या आया, एक्स आपने क्या माना था, सी इक्वलेंट, और सी इक्वलेंट क्या आया, टू माइक्रो फैरेड। मैं उम्मीद है कि आपको सब समझ में आ गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबाइए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अपने अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट से हमें ज़रूर बताइए कि आपका वीडियो क-, कि हमको ये ज़रूर बताइए कि हम आपके लिए और किस तरह का वीडियो बनाएं जो आपके नॉलेज में इजाफा कर सके। तो take care of yourself and don't forget to subscribe, like and share the video. Thank you very much.